Hello everyone, welcome to NIR BHAU series. आज के लेक्चर में हम लोग N processes critical section problem का सॉल्यूशन देखेंगे सॉफ्टवेयर बेस्ड में, that is bakery algorithm. अगर आपको याद नहीं आ रहा तो मैं फटाफट एक स्लाइड पे आपको फटाफट से समझा देता हूँ। देखो भाई, मैंने आपको बताया था हमारे पास तीन तरह के सॉल्यूशन है। अगर मैं पीछे दिखा देता हूँ आपको, है ना, जब से कुछ लिखा हो तो दोबारा दोबारा लिखने का कोई फायदा नहीं होता। तो ये देखो भाई, तीन तरह की सॉल्यूशंस मैंने आपको बताई थी हमारे पास होती हैं। एक, एक है सॉफ्टवेयर बेस्ड, एक हार्डवेयर बेस्ड और एक ओएस बेस्ड। सॉफ्टवेयर बेस्ड में मतलब ना तो हार्डवेयर ना ही सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर मतलब ओएस, कोई भी हेल्प नहीं करने वाला आपकी critical section बनाने में। हार्डवेयर में हार्डवेयर हेल्प करेगा, ओएस में ओएस हेल्प करेगा। तो देखो भाई, अब सॉफ्टवेयर बेस्ड सोल्यूशन दो तरह के थी, एक थे टू प्रोसेस सोल्यूशन और एक थी N process solution. Two process solution में चार एल्गोरिथम थे, मैंने चार एल्गोरिथम आपको कंप्लीट करा दिया, आप मेरे प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं। अब बात उठती है अभी एन प्रोसेस सोल्यूशन की। एन प्रोसेस सोल्यूशन में सिर्फ एक एल्गोरिथम पढ़ना है जिसका नाम है बेकरी एल्गोरिथम। तो मैं आपको अब बेकरी एल्गोरिथम पढ़ा रहा हूँ, ठीक है जी। तो बैकग्राउंड क्लियर हो गया, तो अब I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फटाफट से हम काम को खींचेंगे। देखो भाई, बेकरी एल्गोरिथम में क्या करना है, मैं पहले आपको थोड़ा सा फ्री स्टाइल से समझाता हूँ तो आपको समझ में आएगा। ये देखो, ये ना बेकरीज जैसे होती है ना, फॉरेन में अच्छी अच्छी बेकरी होती है, यहाँ तो इंडिया में इतनी अच्छी नहीं होती। मतलब अच्छी क्या, आप छोड़ो बेकरी का भी छोड़ो, आप पिज्जा हट डोमिनोज इसका एग्जाम्पल ले लो, ठीक है। आप पिज्जा हट में जाते हो या डोमिनोज में जाते हो तो क्या होता है भाई, आप पहले जा करके उनको पेमेंट करते हो, पेमेंट करने के बाद आपको एक वो टिकट नंबर दे देते हैं या you can say bill number दे देते हैं, और वहां पे जो डिस्प्ले होता है वहां पे बिल नंबर आ रहा होता है कि अभी बिल नंबर 200 चल रहा है, आप देखते रहोगे अपना बिल, अच्छा मेरा तो 239 है। तो जब आपका 239 बिल आएगा, दो सौ, दो सौ के बाद 201 आएगा, 2 3 4 ऐसे ऐसे करते करते जब 239 तुम्हारा बिल नंबर आएगा तो तुम काउंटर पे जाओगे और अपना पिज्जा कलेक्ट करके ले आओगे। यही चलता है ना भाई, सिंपल है ना। तो फॉरेन में बेकरीज ऐसी होती है, केक वगैरह और वो सब लेना होता है बेकरीज में जा करके, तो वहां पे इस तरीके से सिनेरियो चलता है। तो जो इंडिया में हम पिज्जा डोमिनोज में देखते हैं वो सिनेरियो फॉरेन में बेकरी में चलता है, इसलिए इसका नाम बेकरी एल्गोरिथम पड़ गया, ठीक है। तो समझ में आया, यहाँ पे भी बिल्कुल वही सिनेरियो होगा भाई, हर एक प्रोसेस जो भी critical section में जाने की रिक्वेस्ट करेगा उसको एक टिकट नंबर दे दिया जाएगा। अब ऑब्वियस सी बात है भाई, सबसे पहले पिज्जा किसको मिलता है भाई, जिसका टिकट नंबर छोटा होगा, या you can say जिसका बिल नंबर छोटा होगा, है ना। बिल तो मो-, मोटा भी हो सकता है तुम्हारा, बिल शायद दो हजार ढाई हजार का होगा, पैसे की बात नहीं मैं कर रहा, नंबर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो बिल नंबर जो आपको मिला होगा जिसका सबसे छोटा होगा, जैसे बिल नंबर 5 है किसी का, किसी का बिल नंबर 8 है, किसी का बिल नंबर 15 है, तो 5 वाले को सबसे पहले पिज्जा मिलेगा ना भाई, तो वही चीज है, ठीक है। तो वही कहानी हम यहाँ करेंगे। तो हर एक प्रोसेस जो भी आएगा ना उसको एक एक हम टिकट नंबर दे देंगे, ठीक है। अब टिकट नंबर देने के बाद क्या करेंगे हम लोग, अ, देख लेंगे जिसका भी टिकट नंबर सबसे छोटा होगा वो critical section में सबसे पहले जाएगा। It's as simple as that, ठीक है। बड़ा ब्यूटीफुल एल्गोरिथम है, मैं अभी आपको समझाऊंगा तो क्लियर हो जाएगा हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। चलो अब को-, कोड दिखाऊंगा ना तो बहुत मजा आएगा, बिलीव में। तो बेसिक कंसेप्ट क्लियर हुआ, जो भी प्रोसेसेस आएंगे हर एक को एक एक टिकट नंबर दिया जाएगा, जिस भी प्रोसेस का टिकट नंबर छोटा होगा वो सबसे पहले जाएगा, ठीक है। चलो आ जाओ अब इधर।
तो इसके लिए, इस कोड को इंप्लीमेंट करने के लिए, जो कंसेप्ट था इसको इंप्लीमेंट करने के लिए इन्होंने दो you can say data structure use कर रहे हैं, एक बुलियन चूजिंग एन और एक इंट नंबर एन। तो एन प्रोसेसेस है इसलिए एन ले लिया, ठीक है, नंबर भी एन ले लिए, ठीक है। तो चूजिंग मतलब क्या होगा, वो अभी चूज कर रहा है, मतलब अगर कोई प्रोसेस अपना नंबर अभी चूज कर रहा है तो फिर हम अभी रुकेंगे ना दूसरों को देने से पहले, समझ पा रहे हो ना। तो इसलिए ये चूजिंग हमने ले लिया। चूजिंग मतलब सिंपल बात, ज्यादा मत बोलो, चूजिंग का मतलब है अभी वो चूज कर रहा है। अच्छा, नंबर मतलब वो उसका टिकट नंबर एग्जैक्टली उसको क्या मिला है, समझ गए। तो दो चीजें अभी, चूजिंग मतलब अभी वो चूज कर रहा है नंबर, और नंबर का मतलब क्या होगा, उसको टिकट नंबर एग्जैक्टली क्या मिला है वो हम देखेंगे। तो नंबर जीरो प्रोसेस हम ले लेंगे, process zero one two three four five and so on. तो नंबर जीरो अगर सपोज कर लो फाइव है तो ये पाँचवें नंबर पे जाएगा। अच्छा, एक बात मैं आपको यहीं और क्लियर करता चलता हूँ, अगर नंबर जीरो हमारे पास जीरो है, नंबर वन हमारे पास जीरो है, इसका मतलब ये critical section में जाना ही नहीं चाहते, ठीक है। अगर critical section में जाना चाहते होते तो वन टू थ्री फोर ऐसे कुछ नंबर होता, लेकिन अगर नंबर जीरो नंबर वन हमारे पास जीरो बैठा है तो इसका मतलब क्या है कि वो जाना नहीं चाहते। तो सिंपल बात याद रखना, अगर नंबर जीरो है, किसी भी प्रोसेस का टिकट नंबर जीरो है तो वो critical section में जाना नहीं चाहता, ठीक है। वो it's just like that, bill number आपका जीरो है तो मतलब आप लेने नहीं चाह रहे, बस ऐसे समझ लो, ठीक है। सिंपल बात I think समझ गए होगे आप लोग, ठीक है जी। तो जीरो की कहानी समझ में आ गई। अच्छा, तो अब सिंपल बात बोलूंगा, जिसका भी टिकट नंबर वन होगा सबसे पहले वो जाएगा, ठीक है। मतलब नंबर जिसका जीरो वन होगा वो सबसे पहले जाएगा, फिर टू वाला जाएगा, फिर थ्री वाला जाएगा, फिर फोर वाला जाएगा एंड सो ऑन। ये कहानी है। चलो भाई समझ गए, अब शुरू हो जाओ फटाफट। अब देखो भाई क्या करना है, तो इनिशियली हमने सबको जीरो रखा हुआ है, चूजिंग भी जीरो है और नंबर भी जीरो है, मतलब हर कोई भी प्रोसेस इनिशियली हम ऐसे सोचते जाना नहीं चाहता, ठीक है। अब मैंने ये जो कोड दिखाया आपको, ये पीआई का कोड है, ठीक है। ये जो कोड मैं थोड़ा अलग करके दिखा देता हूँ, ये जो हमने कोड लिखा है this is for process PI, जो भी आप मतलब प्रोसेस मान लो, ठीक है। तो we have a process PI, हर एक प्रोसेस का ऐसा ही कोड होगा, ये प्रोसेस पीआई के लिए मैंने लिखा है, ठीक है जी। और ये सबको नजर आ रहे हैं, ये दोनों दोनों शेयर्ड वेरिएबल है, सब हर एक प्रोसेस को नजर आ रहे हैं ये, ठीक है। ये एरे हो गया ना, है ना, ये चूजिंग एन और नंबर एन, तो चूजिंग एन मतलब एक एरे है एन एलिमेंट्स का, और नंबर एन ये देखते ही आपको समझ में आ रहा होगा, नंबर भी एक एरे है एन एलिमेंट्स का। पकड़ गए। चलो अब शुरू हो जाओ भाई। देखो डू और यहाँ पे देखो भाई वाइल वन, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा लूप में है, ठीक है। देखो भाई आराम से, मैं थोड़ा पेन भी पतला कर लेता हूँ ताकि हम देख सकें। डू और ये वाई, ये do while one, इसके अंदर ये पूरा हमारा कोड है। अब देखो भाई इसमें क्या कह रहे हैं, choosing is equal to true, मतलब आप अभी नंबर चूज कर रहे हो, ठीक है। जो भी प्रोसेस पी आई आएगा वो अभी नंबर चूज कर रहा है, इसलिए अपने अपने क्या कर दिया, choosing I equal to true. अब ये बड़ा ब्यूटीफुल कोड है, यहाँ पे आपको समझ में आएगा नंबर देंगे कैसे। मैं अभी इतनी देर से आपको नंबर नंबर कह रहा था, नंबर मिला नंबर मिला, कैसे मिलेगा वो यहाँ से देखो भाई। तो देखो भाई इसने क्या बोला, number I equal to max of number zero number one up to number n minus one. Zero से एन माइनस वन की गिनती कितनी होगी, एन होगी। तो हर एक प्रोसेस का नंबर ही चेक करता है, उसमें से ये सबसे बड़ा नंबर लेता है और प्लस वन कर देता है। It's obvious common sense, ठीक है। सपोज कर लो अभी अभी किसी भी प्रोसेस को कोई नंबर नहीं था, सारे के सारे जीरो पे बैठे थे, तो जो भी सबसे पहला प्रोसेस आएगा वो मैक्स देखेगा इन सब नंबर में से max of all the zeros, तो max of zeros will be zero only, zero plus one मतलब वन, तो जो सबसे पहला प्रोसेस आएगा उसको नंबर वन मिल जाएगा।
अगला प्रोसेस जो आएगा, अब सपोज कर लो जैसे ये प्रोसेस वन था जिसको नंबर वन मिला है, तो अब कोई अगला प्रोसेस आएगा वो क्या देखेगा, नंबर जीरो हमारा जीरो था, बाकी सारे नंबर जीरो थे और एक नंबर वन वन था, तो maximum of all these numbers, तो maximum of all these number सारे जीरो और एक वन है, तो मैक्सिमम विल बी वन, तो वन प्लस वन मतलब उसको टू मिल जाएगा। सपोज कर लो नंबर से प्रोसेस टू आया था, पी टू आया था, उसको नंबर टू मिल चुका है, ठीक है। अब अगर पी थ्री आ रहा होगा तो वो क्या करेगा, पी थ्री आकर के चेक करेगा max of all this numbers, तो max of all this number is two, two plus one मतलब थ्री मिल जाएगा उसको, एंड सो ऑन। तो सबसे बड़ा नंबर निकालो, प्लस वन करो, आपका काम खत्म। तो ये है जी सबसे बढ़िया तरीका नंबर निकालने का, टिकट नंबर निकालने का। ऐसे ही वहाँ पे भी ऐसे ही होता है, पिज्जा हट वगैरह में आप जाते हो तो जो सबसे बड़ा बिल नंबर दे रखा होगा उन्होंने, उसमें एक बढ़ा करके आपको दे देते हैं। काउंटर तो चल रहा था वहाँ पे, है ना। तो जैसे अभी अभी दो सौ एक नंबर गया है, ठीक है, अभी जो बिल काटा था उन्होंने दो सौ एक नंबर था, तो अगला बिल कौन सा कटेगा जी, ऑब्वियस बात है दो सौ दो कटेगा। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हुआ क्या, अभी सबसे बड़ा नंबर आपने इनमें से चूज करा, जो भी पुराने बिल्स कटे थे सब में से सबसे बड़ा नंबर दो सौ एक था, प्लस वन करा दो सौ दो आ गया, बस, सो सिंपल। तो पकड़ गए I think सब लोग। अच्छा जी, उसके बाद choosing I is equal to false, choosing I is equal to false करने का मतलब क्या है, आप वो चूज नहीं करा नंबर, आपने वो चूज कर चुका नंबर, तो फिर दोबारा क्या है ना, समझ गए ना। तो चूजिंग आई को ट्रू करा, फिर चूजिंग आई को फॉल्स करा। इसका मतलब चूजिंग आई को ट्रू करने का मतलब ये अभी नंबर चूज कर रहा है, मैक्स वैक्स निकाल रहा होगा और कर रहा होगा। और जब चूजिंग आई को फॉल्स कर दिया मतलब वो नंबर अपना चूज कर चुका है, अब का है मैं उसको दोबारा ट्रू करूं, है ना, तो वो हमारा चूजिंग आई फॉल्स हो जाएगा, समझ गए, मतलब नंबर चूज कर चुका है। अच्छा, अब हम आगे आएंगे, अब यहाँ पे ये लूप में ही चेकिंग करवानी है, ठीक है, एक एक करके प्रोसेस की चेकिंग करानी है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक बार इसको, इसको एक बार नोट डाउन कर लो, कर लिया। मैं साफ सुथरा काम करना चाहता हूँ भाई, ये चलो मैं अगली स्लाइड पे आ जाता हूँ, है ना, बेटर है कि मैं इसी स्लाइड की कॉपी बना लेता हूँ। पेन टैब है हमारे पास तो हम फायदा उठाएंगे, कॉपी पेस्ट, हाँ भाई, अब यहाँ से सारा हटा देता हूँ मैं, ठीक है। तो अब देखो भाई, ठीक है, अच्छा तो अब ये वाला जो पार्ट है ना भाई, ये, ये वाला जो पार्ट है, दिस पार्ट, ये, ये है जी, ये, ये चूज कराने वाला है, ठीक है, ये है जी हमारे पास चूज कराने वाला, मतलब कौन सा प्रोसेस critical section में जाएगा उसकी चेकिंग के लिए है ये कोड, ठीक है, मतलब प्रोसेस हम चूज कर रहे हैं कि अगला कौन घुसने वाला है उसको। अच्छा जी, तो अब इसमें लूप चल रही है, तो इसको करने से पहले मैं क्या करता हूँ ना, मैं चार पांच प्रोसेसेस लेकर के उनको नंबर देके बैठ जाता हूँ, फिर मैं कहानी करता हूँ, ठीक है। सपोज कर लो मेरे पास पी जीरो प्रोसेस जो था ना, आ, मतलब जो पहला प्रोसेस हम मान लेते हैं पी जीरो, जिसकी प्रोसेस आईडी जीरो है, उसने नंबर जीरो है उसके पास, मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो critical section में जाने नहीं चाहता। पी वन को नंबर मैंने वन ले लिया, पी टू का नंबर मैंने टू ले लिया, और पी थ्री का भी नंबर मैंने टू ले लिया। पहले बात तो मुझे ये बताओ, क्या ऐसा हो सकता है दो प्रोसेसेस को सेम नंबर मिल जाए? बिल्कुल हो सकता है। कौन मना कर रहा है? तुमने यहाँ पे कहीं कोई लॉक लुक लगा रखा है क्या? यहाँ पे कोई ताला लगाया है भाई, जब ये नंबर कोई प्रोसेस चूज कर रहा होगा उस टाइम पे कोई और प्रोसेस नहीं आ सकता? नहीं, मैं तो खुला दरवाजा छोड़ रखा है, जिसका जब मन करेगा आएगा। तो सपोज कर लो पी टू और पी थ्री दोनों इकट्ठे आ गए, है ना, लाइन बाय लाइन इंटरप्ट के हिसाब से आप समझ सकते हो। तो पी टू पी थ्री जब दोनों आएंगे तो वो दोनों ही एरे को देखेंगे, ये नंबर एरे को देखेंगे, सभी में ही देखो P1 को देखा होगा सबसे बड़ा नंबर वन आया होगा, तो इन्होंने वन प्लस वन टू ले लिया होगा, कोई मनाही नहीं है। प्लीज ध्यान रखना ये चीज कि प्रोसेसेस को सेम टिकट नंबर दिया जा सकता है, ऐसा नहीं होगा कि सेम टिकट नंबर नहीं मिल सकता। पिज्जा हट में ऑब्वियसली आपको नहीं मिलता, लेकिन यहाँ मिल सकता है, क्योंकि अगर पी टू पी थ्री दोनों इकट्ठे आ गए तो वो क्या चेक करेंगे, पी वन हमारे पास सबसे बड़ा नंबर वन था, पी नोट तो जीरो था, पी वन हमारे पास सबसे बड़ा नंबर अभी तक वन था, तो इन सब में से नंबर्स में से चेक करा गया तो वन ही मिला। तो दोनों इकट्ठे अगर एरे को एक बार रीड तो कर ही सकते हैं ना भाई, तो दोनों प्रोसेसेस आ गए, पी टू और पी थ्री आ गए, दोनों ने इकट्ठे एरे को एक ही बार में रीड करने की कोशिश करी, जो कि आपको पता है ग्रांट हो जाएगा। और रीड करते टाइम दोनों का नंबर सबसे वन नजर आया, मैक्स सब में से निकाला तो वन ही निकला, है ना, सारे जीरो और एक वन था, तो मैक्स निकला वन, वन प्लस वन मतलब टू, ठीक है, तो पी टू और पी थ्री को टू मिल गया। अच्छा जी, उसके बाद फिर मैं पी फोर के लिए ले लेता हूँ से थ्री हो गया, और पी फाइव के लिए ले लेता हूँ से फोर हो गया। ऐसे मैंने कुछ भी नंबर ले लिए, समझ गए। अच्छा जी, अब देखते जरा क्या सिनेरियो होगा, ठीक है। तो ये ये टिकट नंबर, अच्छा एक बात ये भी समझ लो, मैंने टिकट नंबर पहले कैसे ले लिए, मैं ऐसे जूम कर रहा हूँ कि यहाँ तक ना अभी कोई प्रोसेस पहुंचा ही नहीं है, इंटरप्ट आ जाते हैं बार बार ही, समझ रहे हो। मतलब P zero P one P two, जैसे पी जीरो आया, पी जीरो तो आया ही नहीं है ना, इसलिए उसको चूजिंग जीरो पड़ा हुआ है, उसको तो हमने छेड़ना ही नहीं है। पी वन आया होगा, पी वन आया होगा, अपना टिकट नंबर चूज करा होगा और अपना चूजिंग आई को फॉल्स करके गया होगा, और जैसे इसने फॉल्स किया होगा इंटरप्ट आ गया होगा और कंट्रोल ट्रांसफर हो गया होगा पी टू पे। तो पी टू पे कंट्रोल ट्रांसफर होता था, ये अपना मैक्स निकाल रहा था, साथ साथ पी थ्री पे कंट्रोल ट्रांसफर हो गया, तो दोनों ने ही मतलब पी टू के बाद पी थ्री पे कंट्रोल ट्रांसफर हो गया और दोनों ने ही बाय चांस वन मतलब वन पढ़ लिया, सबसे बड़ा नंबर एरे में से वन पढ़ लिया, वन प्लस वन टू हो गया, और चूजिंग आई को फॉल्स करा और फॉल्स करते इंटरप्ट, तो उसके बाद पी फोर पे कंट्रोल आया होगा, उसने भी चूजिंग आई को फॉल्स करके इंटरप्ट, फिर पी फाइव पे आया होगा तो उसमें देखा होगा भाई पी फाइव ने क्या देखा होगा, सबसे बड़ा नंबर यहाँ पे थ्री नजर आया था, थ्री प्लस वन फोर, और फोर के बाद इसने नंबर चूज कर लिया ना, फिर चूजिंग आई को फॉल्स करा और इंटरप्ट। समझ में आया? तो हमने ऐसे सिनेरियो बनाया है, तो एक किस्म से मैंने सबको टिकट नंबर दे दिए। इतना समझ में आ गया। आप देखो आगे क्या होगा। अब क्योंकि मैंने ऐसा इसलिए माना है क्योंकि यहाँ पे अब मेरे को समझाने में आसानी होगी, नहीं तो आप लोग खुद फंसते हैं यहाँ पे, आपको समझ आता क्या चल रहा है। आप देखना कितना साफ सुथरे तरीके से आप फटाफट चीजों को समझते जाओगे। देखो भाई, for j equal to zero, j less than j plus plus, इसका मतलब क्या होगा भाई, पहले तो मुझे ये बताओ। मैं ना लेबल करता जाऊंगा चीजों को, जितना लेबल करता जाऊंगा ना उतनी जल्दी आप चीजों को समझते जाओगे, ठीक है जी। इसका इसका मतलब क्या होगा, j equal to zero, j less than j plus plus, मतलब आप एक एक करके प्रोसेस को पिक कर रहे हो कि अगला कौन, अगला कौन, अगला कौन। मतलब जैसे सपोज करो, सपोज करो मैं ऐसे बोलता हूँ, सबसे पहले पी फाइव आ गया, बाय चांस सबसे पहले पी फाइव आया, मतलब ये जो इंटरप्ट्स आ रहे थे ना, इंटरप्ट्स आने के बाद सपोज करो सबसे पहले पी फाइव एंट्री मारने की कोशिश करेगा, तो पी फाइव एक एक करके सबके साथ चेकिंग करेगा कि मेरा टिकट नंबर सबसे छोटा है तभी तो मैं घुसूंगा। मैंने क्या बोला था, जिसका टिकट नंबर सबसे छोटा होगा वही घुसेगा। तो पी फाइव की जिम्मेवारी क्या बनेगी, एक एक प्रोसेस के साथ मैं मैच करूं, मेरा टिकट नंबर सबसे छोटा होगा तो ही मैं घुसूंगा, नहीं तो मैं नहीं घुसूंगा। तो वही चीज यहाँ पे हम चेकिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसने क्या करा, while j is equal to zero, j less than j plus plus, इसने क्या बोला, एक एक करके पिक करा, तो पिक और check your ticket, pick each and every process, ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। कहानी बनानी बहुत जरूरी है, अभी कहानी नहीं बनाओगे तो समझ नहीं आएगा। Pick each and every process, एक एक करके प्रोसेस को आप पिक करो और देखो आपका टिकट नंबर क्या है भाई। उसको अब देखो भाई एक एक करके पिक करा तो सबसे पहले इसने किसको पिक करा होगा, पी फाइव ने पी जीरो को पिक करा, क्योंकि देख लो भाई जीरो से, जीरो से लेकर लेस देन एन तक जा रहा है, जीरो से एन माइनस वन की गिनती कितनी है एन, तो वही हम कर रहे हैं। तो सबसे पहले पी जीरो पकड़ में आया, पी जीरो के लिए देखा वाइल चूजिंग जे, वो क्या अभी जे की वैल्यू क्या थी, जीरो थी ना, तो चूजिंग जीरो, जीरो तो अभी चूज नहीं कर रहा तो कर, वो तो कुछ है ही नहीं है ना, उस तो जीरो लेके बैठा था मतलब कुछ नहीं था, इसकी लूप टूट गई। अब देखो अगर वो चूज कर रहा था तो हो सकता था, अब देखो ये बात भी ध्यान रखना, ये अभी यहाँ पे हमने वाइल चूजिंग जे पे सेमीकोलन लगा करके चेक कर रखा है, तो मतलब जब तक वो बंदा अभी नंबर चूज कर रहा है तो तुम चुपचाप इंतजार करोगे, हो सकता है उसको टिकट नंबर आपसे छोटा मिल जाए। मतलब हो सकता था उसने आपसे पहले एरे को रीड करा था और रीड करने के बाद उसके पास एक नंबर आ चुका था, सपोज कर लो दो आ चुका था, और दो जमा एक उसको करके वैल्यू बस नंबर आई में डालनी थी, वो अभी नहीं डाल पाया, इंटरप्ट आ गया और कंट्रोल किसी और प्रोसेस पे जा चुका था। तो डायरेक्टली डायरेक्टली वो मैक्स निकाल करके बैठ गया, दो जमा एक करके तीन करके इसने अपने नंबर में डालना था, बट वो बेचारा डाल नहीं पाया, इंटरप्ट आ गया, किसी दूसरे प्रोसेस पे कंट्रोल चला गया। तो इसीलिए जो भी प्रोसेस अब आप घुसाने की कोशिश कर रहे हो उसकी जिम्मेवारी बनेगी वो चेक करे कि क्या वो अभी चूज कर रहा है क्या कोई दूसरा प्रोसेस नंबर। अगर वो चूज कर रहा है तो फिर अभी मेरे को रुकना पड़ेगा, क्या पता उसको नंबर में से छोटा मिल जाए, अगर उसको मेरे से छोटा नंबर मिला होगा तो फिर वो घुसेगा, मैं नहीं घुसूंगा। तो इसलिए इसने यहाँ पे चेक करा कि वाइल चूजिंग जे है क्या नहीं है। बात समझ आई? हाँ जी, तो क्या बोलना है भाई, वाइल चूजिंग जे, तो, अ, मतलब, अ, wait, wait till J choose the number, wait till J choose the number. J मतलब वही जो भी होगा, अब जैसे पी वन होगा, पी टू होगा एंड सो ऑन, वो एक एक करके हम चेकिंग करें ना हर एक प्रोसेस के उसलिए। तो wait till J choose number, जब तक वो नंबर चूज नहीं कर लेता तब तक आप इंतजार करोगे। उसके बाद फिर while number J is not equal to zero, इसका मतलब क्या हुआ, अगर number J not equal to zero है तभी आप जाकर के आगे चेकिंग करोगे। अगर नंबर जे इटसेल्फ जीरो है तो मतलब वो तो जाना ही नहीं चाहता, वो जाना ही नहीं चाहता तो, तो उसको मारो गोली, अगले प्रोसेस में जंप मारो ना, सिंपल बात है एकदम, बात समझ रहे हो। तो, अ, number J is not equal to zero check करने का मतलब क्या है कि अगर वो जाना नहीं चाहता तो skip process which does not want to enter, skip process which does not want to enter CS, skip process which does not want to enter CS, जो जाना नहीं चाहता उसको स्किप मार करके आगे बढ़ो, ये मतलब है जी इस स्टेटमेंट का। बात समझ आई? अब जैसे देखो पी जीरो था, सबसे पहले पी जीरो पे पकड़ में आया था ना, तो number zero is not equal to zero false है, zero is not equal to zero false, zero तो जीरो बराबर होता है ना, तो फिर मैं आगे चेकिंग ही नहीं करूंगा, मैं यहीं लूप तोड़ दूंगा। अब देखो सीधी सी बात है, ये वाली लूप टूट गई, ये वाली लूप टूट गई, तो ये पूरा फॉर लूप के अंदर है। प्लीज ये देखो भाई, ये ब्रैकेट है, ये ब्रैकेट है, फॉर लूप के अंदर है, तो मतलब ये, ये वाली लूप टूटते ही हम क्या कहेंगे भाई, अब फॉर लूप पे ऊपर चले जाएंगे, जे की वैल्यू बढ़ा देंगे, ठीक है। तो इनिशियली जे की वैल्यू जीरो थी, उसने बोला choosing J, J while choosing J, choosing J तो वो नहीं है क्योंकि वो तो अभी कोई है ही नहीं, वो तो अपना बाहर कहीं भटक रहा होगा, घूम फिर रहा होगा, है ना, वो जाने नहीं चाहता critical section में, तभी तो हमने इसको जीरो रखा है।
जीरो का मतलब वो जाना नहीं चाहता होगा, तो वो कहीं remainder section में होगा या कहीं भटक रहा होगा या यहाँ पे होगा प्रोसेस, है ना, कहीं भटक रहा होगा। तो ठीक है भाई, हमने बोल दिया कि वो जाना नहीं चाह रहा था, तो इसका मतलब क्या हुआ, उसने अपने चूजिंग आई को ट्रू नहीं किया होगा, तो मतलब ये वाली लूप तो एक मिनट में टूट गई, पी जीरो वाली तो टूट गई, है ना, मतलब जे जीरो था तो ये लूप टूट गई। अच्छा उसके बाद फिर जे यहाँ पे जीरो था तो number zero is not equal to zero, नहीं नंबर जीरो तो जीरो है, तो ये वाली भी लूप भी टूट गई, आगे मैंने चेकिंग नहीं करी, तो दोनों लूप टूट चुके हैं, दोनों लूप टूट चुके हैं, तो मतलब फोर लूप में हम अगले पे आ जाएंगे, जे प्लस प्लस कर देंगे, जे की वैल्यू क्या हो जाएगी अब वन हो जाएगी, ठीक है। मैं लिख लेता हूँ पहले, जे की वैल्यू जीरो थी, अब जे की वैल्यू वन हो गई। अब वन में आकर के आपने क्या देखा, ये देखो भाई वाइल चूजिंग जे, वो चूज तो नहीं कर रहा, वो तो अपना चूज करके बैठे हो नंबर वन, अगर चूज कर रहा होता तो फिर हम यहाँ पे अटके रहते हैं, ठीक है। अच्छा आगे आ जाओ भाई, while number J is not equal to zero, number J P one का जो नंबर है one is not equal to zero which is true, one is not equal to zero which is true, तो आप आगे जाकर के आप चेकिंग करेंगे। अब इसका, इसका मतलब बताता हूँ। देखो भाई हमने दो बार लिखा है जे जे आई आई और स्ट्रिक्टली हमने लेस देन लगा रखा है। तो देखो भाई हो सकता था, यहाँ पे मैं आपको इस तरीके से बताता हूँ, या एक, एक बार के लिए ना, दो मिनट के लिए आप इस चीज को छोड़ सकते हो, ठीक है, ये, ये जे जे छोड़ दो बस, है ना, number J is less than I, ऐसे ऐसे कर लो। उसके बाद मैं अभी यहाँ समझा दूंगा दूसरे वाले का क्या चक्कर है एंड सो ऑन, ठीक है। तो number J is less than, अच्छा चलो यही बता दूं, एक मिनट लगेगा, है ना, ऐसे फिर आपके भी मन में भटक, आप भी सोचते रहोगे पता नहीं सर ने क्या छोड़ दिया एंड सो ऑन, मैं यही बता देता हूँ। देखो भाई मैंने अभी आपको बताया था कि टिकट नंबर सेम भी मिल सकता है, तो अगर टिकट नंबर सेम मिलेगा ना तो वो प्रोसेस जाएगा जिसकी प्रोसेस आईडी छोटी होगी। इस कंडीशन को इंप्लीमेंट करने के लिए उन्होंने ये डाल रखा है, ठीक है। तो क्या मतलब हुआ, अब आप समझ चुके होंगे। अगर टाई हो रहा होगा तो टाई ब्रेकर कौन होगा, टाई ब्रेकर होगा जी प्रोसेस आईडी, ठीक है। तो मैं नीचे लिख, लिख देता हूँ भाई, if two process, two processes, if two or more processes, if two or more processes get same ticket number, get same ticket number, then process having minimum PID will enter CS. इस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए हमने ये दो बार ऐसे लिख रखा है, जे जे और आई आई, ठीक है। तो एक बारी नंबर जे और ये एक बारी लिखने का मतलब क्या हुआ कि आप सिंपल टिकट मैच कर रहे हो, ठीक है। अगर बाय चांस टिकट बराबर निकलती है तो उस केस में हम लोग देखेंगे जिसकी पीआईडी छोटी होगी वो घुसेगा। It's as simple as that, समझ गए। तो ये दो बार लिखने का मतलब आपको समझ आ चुका है। तो number J J is less than number I I, तो ये ट्रू कब होएगा, ये, ये चीज चलो मैं ऐसे समझाता हूं आपको। अगर नंबर जे भी हमारे पास टू है और नंबर आई भी हमारे पास टू है, तो उस केस में मैं प्रोसेस आईडी देख करके आऊंगा। इसकी, इस प्रोसेस की प्रोसेस आईडी जिस जो हमने जे पकड़ा हुआ है इसकी प्रोसेस आईडी थ्री है और जो आपका प्रोसेस है आपकी प्रोसेस आईडी टू है, तो फाइनली हम लोग क्या देख करके आएंगे कि ये वाली कंडीशन हमारी।
फॉल्स है, और फॉल्स है इसलिए जो हमारी ये लूप होएगी ये टूट जाएगी और हम लोग आगे अगले प्रोसेस की चेकिंग करेंगे। मैं एक बार और बोल देता हूँ, देखो अगर ये कंडीशन हमारी ट्रू आ जाती, ये जे कौन है जिसको आपने पिक किया है, आई कौन है जो ये चेकिंग करवा रहा है, आई प्रोसेस कौन है जो जाना चाह रहा है, मतलब जो ये चेकिंग करवा रहा है, और जे कौन है जिसको एक एक करके आप प्रोसेसेस को पिक कर रहे हो ना भाई, ठीक है, ये वो है। अच्छा, अब आपने टिकट नंबर देखा जे और आई, मतलब जो आप घुसना चाह रहे हो आप, और जो जिसको आपने अभी पिक करके लाए हो वो प्रोसेस, दोनों के टिकट सेम निकल आई है, दो निकल आई है, टिकट नंबर दो है। तो अब ये सवाल उठेगा, आप डिसाइड करना है कौन घुसेगा पहले और कौन बाद में। तो उसके लिए मैंने क्या बोला है, जिसका भी देखो भाई, जिसकी प्रोसेस आईडी मिनिमम होगी वो पहले घुसेगा। मतलब सपोज कर लो जो आप हो, जो घुसना चाह रहा है उसकी प्रोसेस आईडी टू है, और जो आपने अभी पिक किया है उसकी प्रोसेस आईडी थ्री निकल आई, तो टू लेस, अब देखो ये टाई हो चुका है तो इसको छोड़ दो। आप ये देखो ना, क्या टू लेस देन थ्री है, सॉरी टू ग्रेटर देन थ्री है क्या? नहीं है, फॉल्स है। फॉल्स है तो इसका मतलब क्या होगा भाई, ये वाली जो लूप है ये वाली लूप टूट जाएगी और आप जे जे प्लस प्लस करके अगले प्रोसेस की चेकिंग शुरू कर लोगे। अगर बाय चांस ट्रू निकल आता, जैसे सपोज करो मैं यहाँ पे उल्टा बोल देता कि जो आ, अच्छा एक बार इस, इसको इसको एक बार नोट डाउन करना, कर लिया ना, तो मैं इसकी कॉपी बनाता हूँ एक नीचे, है ना, टाइम बचाता हूँ। हाँ जी, अब देखो भाई, अगर मैं यहाँ पे ये नंबर थ्री ले लेता, ठीक है, और ये नंबर ले लेता टू, ये टू होता और ये थ्री होता, तो मतलब जो चेकिंग कर रहा है प्रोसेस उसकी प्रोसेस आईडी थ्री है, और जिसको आपने अभी पिक किया है उसकी टू है प्रोसेस आईडी, तो थ्री ग्रेटर देन टू है कि नहीं है? है तो मतलब ट्रू हो चुका है ये चीज। अगर ट्रू हो चुका है तो इसका मतलब ये सेमीकोलन है भाई लूप में, यहीं पे भटकते रहोगे तुम आगे नहीं बढ़ पाओगे। बड़ा डीप का पॉइंट है, इस सब बात को समझो, कोई नहीं पढ़ाएगा इस तरीके से एक एक लाइन को समझा समझा करके, किसी में दम नहीं होता इतना पढ़ाने का जितना मैं तुम्हारे को पढ़ा रहा हूँ। एक एक बात को, एक एक अक्षर को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। गैल्विन की बात बोलो ना, गैल्विन किताब उठा करके देखना, उसमें सीधा लिखा हुआ है this has been leaved as an exercise for the user. अपने आप को चेकिंग करे, अपने आप सिर खपाए, मैं नहीं बता रहा कुछ भी। किताब ने सीधा सीधे हाथ खड़े कर दी, किताब तक ने हाथ खड़े कर दी, तो मेरे मेरी तो जिम्मेवारी बनेगी ना आपको पढ़ाना। समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? गैल्विन उठा के देखना, उसमें सीधा लिखा हुआ है this has been left as an exercise for the user. ठीक है, हाँ भी चलो आया समझ में। तो मतलब डायरेक्टली डायरेक्टली किताब की एक्सपेक्टेशन है कि आप अपने आप कर सकते हो, बट वही बात है शायद आपको दिक्कत आ रही हो, इसलिए मैं आपको थोड़ा थोड़ा बताता चाह रहा हूँ। समझ में आ गया भी कैसे करना है आप लोगों को? ठीक है जी, तो ये ये चीज क्लियर होगी। अच्छा जी, तो अब हम लोग फिलहाल क्या बात कर रहे थे यहाँ पे? हाँ, तो जिसकी प्रोसेस आईडी छोटी होगी वो जाएगा, विद प्रूफ हमने चीजों को ढंग से समझ लिया है। अच्छा जी, तो अब अब हाँ, तो ये बात हो चुकी है। तो अब हम कहाँ पे चल रहे थे भाई? हाँ, हम पी फाइव को घुसाने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, उस बात पे आ जाते हैं वापस से।
तो पी जीरो की चेकिंग वो कर चुका था, पी वन की चेकिंग पे के बाद जब आएगी तो देखो भाई आराम से वो क्या करेगा, यहाँ पे जे जो इसने पिक करके लाया था वो पी वन को पिक करके लाया था, यहाँ पे आप क्या भरोगे one, let me use another colour, ठीक है, यहाँ पे आप क्या भरोगे वन, और यहाँ पे आप क्या भर के बैठे होगे फोर, क्योंकि जो चेकिंग करवा रहा है वो फोर है और जिस जो आप पिक करके लाए वो वन है, तो four is greater than one, बिल्कुल, बस ये इसी लूप में भटकता रहेगा। नंबर जे देखेगा, नंबर जे क्या है भाई, जे प्रोसेस हमने वन पिक कर रखा था तो not equal to zero, one is not equal to zero which is true, और उसके बाद फिर यहाँ पे ये ये दोनों ये बात भी ट्रू हो रही है, one is less than four, तो बस हम यहीं पे भटकते रहेंगे लूप में। तो मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो हमने पी फाइव पिक करा था, हम सोच रहे थे कि वो घुस जाए, वो नहीं घुस पाएगा। अगर बाई चांस पी फाइव पहले आ भी गया वो नहीं घुस पाएगा। पी फोर की कहानी करते हैं, पी फोर भी ये करेगा, सबसे पहले पी जीरो के साथ चेकिंग करेगा, वो वो तो लूप टूट जाएगी जीरो के साथ, जैसे ही वन की चेकिंग करने की कोशिश करेगा तो वो बोलेगा कि चूजिंग जे, हाँ जी नहीं चूज तो नहीं कर रहा होगा जे, है ना, जे इज इक्वल टू वन है ना भाई, है ना, जे इज इक्वल टू वन है, हाँ जी इधर आया number J is not equal to zero, one is not equal to zero which is true, और यहाँ पे आकर के चेक करेगा वन, और पी फोर की क्या थी अभी थ्री थी, तो one is less than three, बिल्कुल ठीक है, तो हम यहीं पे भटकते रहेंगे। आई थिंक आप लोग समझ पा रहे होंगे, ऐसे ही सभी के साथ होगा, है ना। तो अब लेकिन अब मैं बात करता हूँ पी वन, अगर बाय चांस पी वन आया, अब वो क्या करेगा, देखो भाई सबसे पहले वो पी जीरो को पकड़ेगा, P J is equal to zero होगा ना सबसे पहले, तो चूजिंग जे, तो जे इज इक्वल टू क्या था भाई जीरो था, तो चूजिंग जीरो तो नहीं है क्योंकि वो तो अभी घुसना नहीं चाहता, तो कुछ है ही नहीं, इधर आ जाएगा वाइल, हाँ while number J is not equal to zero, zero is not equal to zero which is false, ठीक है, तो लूप टूट गई, लूप टूट गई ये वाली भी, तो फिर अब क्या होगा भाई जे प्लस प्लस होगा। ये तीन लूप है अभी, प्लीज ध्यान रखना, तीन लूप है ये, ठीक है, एक फोर लूप है और अंदर दो दो लूप है, हाँ जी। तो फिर अब, अब, अब पी वन क्या करेगा, दोबारा से पी वन को, देखो एक एक करके सबको पकड़ता है ना भाई, तो ऐसे तो है नहीं पी वन पी वन को नहीं पकड़ेगा, हर एक प्रोसेस हर एक प्रोसेस को पकड़ता है, तो पी वन ने खुद को पकड़ लिया अब, है ना। तो अब जे की वैल्यू क्या हो चुकी है, वन हो चुकी है, तो बोलेगा भाई नहीं चूज तो नहीं कर रहा, वो बोलेगा one is not equal to zero which is true. अब यहाँ पे आप अगर के आप क्या चेक करोगे, one is less than one, one is less than one, नहीं है ना, और रादर ऐसे आप बोलो वन और वन टाई हो गया, टाई होगा तो उसमें प्रोसेस आईडी हम लोग चेक करते थे, तो क्या पीआई की प्रोसेस आईडी स्ट्रिक्टली ग्रेटर है, है पीआई की प्रोसेस आईडी क्या स्ट्रिक्टली ग्रेटर है पीजे से, नहीं। क्या वन प्रोसेस आईडी स्ट्रिक्टली वन से बड़ी है, नहीं। तो ये ध्यान रखना है, जब भी टाई होगा, जब भी टाई होगा, टाई होने के बाद हम लोग प्रोसेस आईडी पे जाते हैं। तो हमने टिकट नंबर देखा तो टिकट नंबर में टाई था, क्योंकि पी वन ने पी वन को ही पकड़ लिया था, तो टिकट नंबर में तो टाई होना ही था। उसको प्रोसेस आईडी में देखा, प्रोसेस आईडी में देखो फिर भी प्रोसेस आईडी में भी टाई है, इसलिए आपने यहाँ पे स्ट्रिक्टली लेस देन लगा रखा है। मतलब जो, जो आपने प्रोसेस जो चेकिंग करवा रहा है उस प्रोसेस की प्रोसेस आईडी आपने देखी वन निकली, और जिसको आप पकड़ के लाए उसकी भी वन निकली, तो one is strictly greater than one नहीं है, छोड़ दिया मैंने, तो मतलब लूप टूट गई। लूप टूट गई तो फिर अब जे की वैल्यू क्या हो गई, टू हो गई। टू हो गई तो उसने देखा चूजिंग वो चूज नहीं कर रहा होगा, जो प्रोसेस टू है वो अपना अभी नंबर चूज करके बैठा है, वो चूज थोड़ी कर रहा है, ठीक है, मतलब कर चुका है ना वो, हाँ जी। तो चूजिंग आई, चूजिंग जो था वो हट गया। अब number J is not equal to zero, two is not equal to zero which is true. इधर आकर के चेक करोगे, अब यहाँ पे क्या देखोगे आप, टू देखोगे, ठीक है।
यहाँ पे देख करके अभी आराम से, यहाँ पे आपको क्या नजर आएगा भाई, टू नजर आएगा। हाँ जी, तो नंबर जे हमारे पास टू है और जो आप जो प्रोसेस की आप कहानी कर रहे हो वो वन है। तो क्या one is greater than two? False. False है तो लूप टूटेगी, लूप टूटेगी तो फिर जे प्लस प्लस होगा। आप किसी से चेकिंग करोगे, थ्री के साथ चेक करोगे तो फिर वही कहानी होगी, one is less than two. फिर फोर के साथ चेकिंग करोगे, थ्री is less than one, तो वो फिर भी लूप टूटेगी। फिर देखोगे फोर is less than one, हाँ जी, फिर भी लूप टूटेगी। तो हर बार लूप टूटती चली गई। तो फाइनली जब जे प्लस प्लस करोगे तो फिर J is equal to N हो जाएगा, ठीक है। और फाइनली ये फोर लूप ही टूट जाएगी और अब जा करके ये critical section में आएगा। है मजेदार बात, अब जा करके ये critical section में घुसेगा, ठीक है जी। अब जब ये critical section में है तो ऑब्वियस ही बात है बाकी सारे प्रोसेसेस यही किसी न किसी लूप में सारे भटक रहे होंगे, क्योंकि हमारे पास नंबर वन था, हमारे नंबर वन सबसे छोटा था तो वो critical section में, तो बाकी सब इसी वन के कारण सारे अटके पड़े थे। समझ में आ गया? अच्छा जी, अब जैसे ही ये critical section से बाहर निकलेगा तो ये number I is equal to zero करके जाएगा, मतलब अपना टिकट नंबर जीरो कर लेगा। तो पी वन ने अपना टिकट नंबर जीरो कर लिया। ना, कलर अलग ले लेता हूँ, ये थोड़ा गंदा लग रहा होगा आपको, और ले लेता हूँ, इसको काट करके इसने जीरो बना दिया। अब जैसे ही इसने जीरो बना दिया, अब इमेजिन कर लो जो जो प्रोसेसेस बेचारे लूप में अटके हुए थे सभी के सभी के लिए एक बहुत बड़ा पत्थर, एक रोड़ा बन के खड़ा हुआ था पी वन। अब वो वन हट चुका होगा, वो जीरो बन चुका होगा, जीरो बन चुका होगा तो फिर यहीं पे ही मैं चेकिंग कर लूंगा कि वो नंबर जे जीरो निकल रहा होगा। पी वन को पकड़ के बैठे थे ना, तो नंबर वन जीरो हो चुका है, तो zero is not equal to zero false, यहीं पे ही लूप टूटेगी उनकी, और फिर आगे आगे प्रोसेस की वो चेकिंग करनी शुरू करेंगे। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा सोचो, आपको समझ में आ जाएगा हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं। काम बड़ा आसान है, कुछ भी नहीं है, बस जिसका टिकट नंबर छोटा होगा वही जाता है। आप खुद से चला करके देखो, आपको अपने आप से समझ में आ जाएगा क्या कहानी हो रही है। ठीक है जी, चलो जी, तो इस तरीके से जिसका सबसे छोटा होगा वो जाएगा, एक एक करके सभी जाएंगे एंड सो ऑन। अच्छा, अब हमारे को वो सारी चेकिंग करनी है, mutual solution, progress, bounded waiting, वो देखते ही आपको समझ में आ रहा होगा। म्यूचुअल सोल्यूशन तो है ही है भाई, कभी भी दो प्रोसेसेस इकट्ठे नहीं घुस सकते, बिल्कुल कॉमन सेंस की बात है। दो कैसे घुसेंगे भाई, हमने यहाँ पे लगा तो रखा है, ये चेकिंग हम यहाँ पे कर तो रहे हैं। ठीक है जी। अच्छा जी, प्रोग्रेस, विलिंगनेस वाली बात बड़े आराम से आपको नजर आ रही होगी, है ना। यहाँ पे मेरे ख्याल से मुझे बोलने की भी जरूरत नहीं है, जो जाना चाह रहा होगा वही टिकट नंबर लेगा, जो जाना नहीं चाहता होगा वो पहले टिकट नंबर जीरो पे बैठा होगा, तो वो जीरो पे बैठा होगा तो हमारे को वो टेंशन दे ही नहीं था बिल्कुल भी। बट ऑब्वियस बात है, विलिंगनेस तो है ही है। अच्छा जी, क्या कभी डेडलॉक में फंसते हो, मतलब टाइम बाउंडेशन जाती है, डेडलॉक में आप कभी फंसते ही नहीं हो। डेडलॉक में फंसने की कहानी तब आ सकती थी जब यहाँ पे प्रोसेस आईडी सेम होती है ना, और उसके लिए फिर हमने तरीका अपना लिया है। जब सेम होती है तो फिर हमने यहाँ पे बोल ही रखा है कि जिसकी प्रोसेस आईडी छोटी होगी वो पहले घुसेगा। ठीक है, तो अगर टिकट नंबर सेम मिल गया तो भी देखो, वैसे तो हमने स्ट्रिक्टली लेस देन डाल रखा है, हमने स्ट्रिक्टली लेस देन डाल रखा है, डेडलॉक में तो हमारे को फंसने का कोई सीन ही नहीं बनता है ना, क्योंकि अगर, अगर मैं प्रोसेस आईडी वाली बात पे गोली मारूं, ठीक है, सिंपल प्रोसेस, सॉरी हाँ, प्रोसेस आईडी वाली बात पे गोली मारूं, सिर्फ नंबर के हिसाब से चलूं, टिकट नंबर के हिसाब से चलूं, तो one is less than one होना होगा, which is false, false है तो ठीक है ना, लूप टूट जाएगी, है ना। लेकिन इस एल्गोरिथम को और ज्यादा ब्यूटीफुल और ज्यादा डिटर्मिनिस्टिक बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये बात भी बोल दी, जिसका प्रोसेस आईडी छोटी होगी वो घुसेगा, तो अगर टाई हुआ होगा तो जिसकी पीआईडी छोटी है वो सबसे पहले घुसेगा।
ठीक है, तो just like that Pizza Hut में आप गए, अगर by chance same same ticket number दो, दो, दो लोगों को मिल गया, मिलता तो नहीं है वैसे, अगर बाय चांस मिल भी गया तो फिर आप ये कहते हो जिस जिसकी एज छोटी है उसको प्रायोरिटी देंगे, मतलब जो छोटा है बच्चा है भाई चलो उसको पहले दे दो, आप बड़े हो आप दो मिनट खड़े हो जाओगे क्या हो गया पिज्जा, पाँच मिनट बाद मिल जाएगा, जो छोटा बच्चा है वो बेचारा रो रहा होगा उसको पहले दे दो ना, तो वही कहानी है अभी, है ना। तो अगर सेम टिकट नंबर मिल भी गया तो जो छोटा होगा वो पहले घुसेगा। अब और इससे सिंपल क्या बोलूँ, आई थिंक आप लोग पकड़ेगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो जो सबसे छोटा होगा वो पहले घुसेगा। टिकट नंबर के हिसाब से देख लो, अगर टिकट नंबर सेम आ जाते है तो फिर प्रोसेस आईडी के हिसाब से देख लो, घुसना छोटे ने है, बस सिंपल बात। ठीक है, छोटा मतलब पहले आया है, ठीक है, सिस्टम में पहले आया तो उसको पहले घुसना चाहिए, टिकट नंबर के हिसाब से हम देख रहे हैं, जिसका टिकट नंबर छोटा वो पहले आकर के चूज कर गया ना भाई, पहले चूज कर गया तो पहले घुसेगा, बस सो सिंपल। ठीक है जी, आई थिंक पकड़ गए आप लोग, ठीक है जी, हाँ जी। तो हाँ फाइनली हम लोग क्या कह रहे थे, टाइम बाउंडेशन वाली बात भी हमारे पास आई है, कभी भी हम लोग डेडलॉक में नहीं फंसेंगे, नेवर एवर। डेडलॉक में फंसने का तो रीजन तब होता जब दो, जब हमारे पास कोई भी प्रोसेस अंदर ना जा पा रहा होता critical section में। मेरे को पता है भाई जिसका टिकट नंबर सबसे छोटा होगा उसके लिए लूप टूटनी टूटनी और उसने critical section में घुसना ही घुसना है। ऐसा तो नहीं है जिसका टिकट नंबर सबसे छोटा होगा वो भी रह जाए और बाकी भी रह जाए, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, नेवर एवर, ठीक है। तो टाइम बाउंडेशन वाली बात भी आ रही है। अच्छा जी, पॉलिटिक्स वाली बात भी आई थिंक आपको समझ में आ रही होगी भाई, जो बाहर निकल रहा है बेचारा वो अपना number I equal to zero करके निकल रहा है। अगर बाय चांस ये number I equal to zero करके ना जाता ना, ये बाहर निकल जाता तो बाकी सारे प्रोसेसेस बेचारे अटके ही रह जाते, कोई भी ना घुस पाता। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान से सुन लो। Number I equal to zero करने का लॉजिक क्या है, अगर आपने ये ना किया होता तो जो प्रोसेस P1 को हमने टिकट नंबर वन दिया हुआ था, बाकी सब के लिए ये पत्थर एक रोड़ा बन के खड़ा हुआ था, बाकी सब इसी के चक्कर में फंसे हुए थे यहाँ पे। Two B, three B, four B, five B, सभी के सभी इसी के चक्कर में, P1 के चक्कर में यहाँ फंसे हुए थे। और अगर यही बेचारे को तुमने अगर आई जीरो ना करके जाते तो फिर वो सारे बेचारे जो फंसे होते वो फंसे ही रह जाते, वो सारी उम्र इसमें आ ही ना पाते, तो हम फंस जाते, है ना। तो फिर वही बात है, इसलिए हमने number I equal to zero कर रखा है। एक एक लाइन का बहुत स्पष्ट मीनिंग होता है एल्गोरिथम्स में। हाँ जी, तो पॉलिटिक्स वाली कहानी भी यहाँ पे नहीं है, अभी कोई पॉलिटिक्स नहीं हो रही है ना। जा रहा है तो चुपचाप से अपना जीरो करके जा रहा है, तो मतलब जब जाना नहीं चाहता वो बाहर आ रहा है तो किसी और को रोक नहीं रहा जाने से, तो कोई पॉलिटिक्स नहीं है। अगर ये बाहर निकल जाता और डायरेक्टली इनडायरेक्टली दूसरों को रोक रहा होता कि मैं तो अपना काम कर रहा हूँ, मैं किसी को करने नहीं दूंगा, तब प्रोग्रेस हमारी भाग, भाग जाती, क्योंकि पॉलिटिक्स आ जाती, कंपनी की प्रोग्रेस भी ऐसी रुक जाती है। मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली अब ये बाहर निकल चुका है, अब ना तो खुद काम कर रहा है ना दूसरों को करने दे रहा है, वो काम नहीं होना चाहिए, लेग पुलिंग नहीं होनी चाहिए। तो पॉलिटिक्स वाली बात भी नहीं है, तो प्रोग्रेस हमारी आ रही है। अगली बात उठती है जी bounded waiting की। Bounded waiting देखो इतना ब्यूटीफुल एल्गोरिथम है ये, कितना फर्स्ट क्लास डिटर्मिनिस्टिक है भाई। जिसकी प्रोसेस आईडी सबसे छोटी, जिसकी टिकट नंबर सबसे छोटी होगी वो पहले घुसेगा, तो मतलब कंफर्म है सबसे पहले बन जाएगा। उसके बाद P2 ही घुसेगा, P3 भी नहीं घुस पाएगा, क्योंकि इसका टिकट नंबर टाई था, टाई होने के बाद PID जिसकी छोटी है वो घुसेगा, P2 घुसेगा, फिर P3 घुसेगा, फिर P4 घुसेगा और फिर पी फाइव घुसेगा। तो एक एक करके सबकी बारी आ रही है भाई। आप एक बात ये भी सोच लो, जो अच्छी बात आपके मन में आ सकती है कि पी वन अभी जस्ट बाहर निकला था, अभी बाहर निकला था, अगर वो दोबारा घुसने की कोशिश करी उसने, अगर वो दोबारा घुस गया तो फिर मैं बोलूँगा अभी bounded waiting में हमारे को अलार्मिंग सिचुएशन है। कोशिश करना, जब ये दोबारा आप घुसाने की कोशिश करोगे वो चूजिंग आई को ट्रू करेगा और नंबर चूज करने की कोशिश करेगा। आप देख लो भाई, सबसे बड़ा नंबर तुम्हारे पास फिलहाल क्या है, फोर है। तो अगर P1 ने दोबारा घुसने की कोशिश करी तो उसको टिकट नंबर पांच दोगे, तो मना नहीं करोगे दोबारा घुसना चाहिए, मना क्यों करोगे भाई, बार बार आएंगे वो। Do while one लगा रखे आपने लूप, इनफाइनाइट लूप है, हर एक प्रोसेस बार बार ही आएगा। तो अगर जो अभी प्रोसेस बाहर निकला है P1, वो दोबारा घुसने की रिक्वेस्ट भी करेगा तो आप नंबर देखेंगे सबसे बड़ा नंबर कौन सा है अभी, चार है, चार जमा एक पांच, उसको पांच टिकट नंबर दोगे। तो मतलब अभी जो P1 बाहर निकला वो दोबारा नहीं घुस सकता। वो कब घुसेगा, जब ये बेचारे सारे एक एक बार घुस जाएंगे उसके बाद घुसेगा। फर्स्ट क्लास bounded waiting है। देखो इससे अच्छा आपको डिटर्मिनिस्टिक एल्गोरिथम नहीं मिलने वाला। कितने प्रॉपरली और कितना डीप में और कितना अच्छे से हम चीजों को समझ पा रहे हैं, तो bounded waiting हंड्रेड परसेंट है यहाँ, एकदम फर्स्ट क्लास डिटर्मिनिस्टिक एल्गोरिथम है। तो I think समझ में आ रहा होगा सब लोगों को, इसमें कुछ भी नहीं था भाई। अगर आपको जरा सा भी डाउट आया है, प्लीज मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो को रिवाइंड कर करके बार बार देखो, आपके सारे के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इसमें कुछ भी नहीं था, बिलीव मी, बहुत आसान एल्गोरिथम है। जब गैल्विन की किताब ये लिख करके भाग सकती है कि this has been lived as an exercise for user, इसका मतलब किताब जो लिख रहा है उसकी एक्सपेक्टेशन है कि वो अपने आप से जो बंदा होगा, जो भी रीडर होगा, वो अपने आप से इस सब चीजों को समझ सकता है। तो ठीक है भाई, तो तुम्हारे को क्या दिक्कत थी, तुम भी समझ सकते थे, बट उसके बावजूद भी मैंने आपको थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन किया है। अच्छा, जो GATE में क्वेश्चन है मैं वो भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। उन्होंने यहाँ पे ये जे और ये आई ये हटा रखा था, मतलब एक एक बार लिखा हुआ था, दो दो बार नहीं लिखा हुआ था, ठीक है। तो मतलब इन्होंने ये नहीं बताया कि टाई होगा तो क्या होगा क्या नहीं होगा, और यहाँ पे साथ साथ इन्होंने इक्वल टू भी डाल दिया था, लेस देन और इक्वल कर दिया था। अब क्या होगा, अब यहाँ पे इन्होंने ये पूछा था कौन सी चीज जाएगी, तो अब आप देखते समझ पा रहे होगे जब P1 की कहानी कर रहे होगे, है ना, मतलब जो जो नंबर चूज कर रहा है, जो चूज कर रहा है वो आई है, मतलब वन है, P1 है। और जब P1 घुमा फिरा करके अपने आप खुद को भी तो वो पिक करेगा ना भाई, हर एक प्रोसेस अपने आप को पिक करता है, तो P1 अपने आप को खुद को पिक करेगा, और जब वो खुद को पिक करेगा तो one is less than और इक्वल टू वन आएगा, लूप में अटक जाएगा, और वन अटक गया, टू थ्री फोर फाइव सब के सब अटक जाएंगे, कोई भी नहीं घुसेगा, डेडलॉक में फंस गए, डेडलॉक में फंस गए तो प्रोग्रेस गया। ये सिंपल क्वेश्चन पेपर में आया था, दो नंबर का क्वेश्चन था। अब बोलो इससे आसान मैं क्या बना के दूं तुम्हारे को, दो नंबर मुफ्त के नंबर थे, मुफ्त के। मेरे को ईयर भी याद आ रहा है, शायद 2016 में आया था, है ना। और मेरे पास जब स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन लेकर के आए थे, मैंने 20 सेकंड्स के अंदर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया था। 20 सेकंड्स भी मैं ज्यादा ही बोल रहा हूँ, एकदम झटके से बोलता प्रोग्रेस भाग जाएगी। इस हद तक क्यों? क्योंकि मेरे को नॉलेज थी, मैं इतने सालों से टीच कर रहा था, मेरे को पता था कि हाँ भाई हर एक लाइन का क्या मीनिंग है। तो पेपर में ऐसे ही होगा एल्गोरिथम, यही आने एक आध लाइन का हेर फेर करके तुम मुझसे चीजें पूछेंगे।
बात समझ में आई क्या बोला है मैंने यहाँ पे? तो one is less than equal to one आ जाएगा विच इज ट्रू, तो वन भी अटक जाएगा ऐसे टू थ्री फोर, तो देखो टू थ्री फोर को तो अटकना ही अटकना है क्योंकि कि वन छोटा बैठा था उनसे, है ना। तो अब बात उठती है वन घुसेगा कि नहीं, वन भी नहीं घुस सकता। वन क्यों नहीं घुस सकता? क्योंकि one is less than equal to one आप चेक करोगे, हर एक प्रोसेस खुद को भी तो पिक कर रहा है ना भाई, जैसे खुद को पिक करेगा तो आप फंस जाओगे, वही बात खत्म हो गई। ओके जी, सो आई होप सबको पसंद आया होगा, है ना। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, मैंने बहुत मेहनत से बनाया ये वीडियो, है ना, और फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना, सबको अच्छे से समझ में आना चाहिए। और ये जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया ना तो GATE 2016 के क्वेश्चन की, कहीं से पढ़ लेना ढंग से, तुम्हारे को समझ ही नहीं आनी क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा है। मैंने पूरी कहानी बना करके आपको ढंग से एक्सप्लेन किया कैसे क्या चल रहा है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा सोचो, वीडियो को रिवाइंड करके देखो, चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी, मैं गारंटी लेता हूँ इस बात की, ठीक है। बट हवा में मत उड़ाना इन सब चीज़ों को, मैं बहुत मेहनत करके वीडियोस बना रहा हूँ, हवा में मत उड़ाना। एक बार कोशिश करो, मेरे, मेरे को जहाँ तक लग रहा है आप समझ आओगे चीज़ों को। फिर भी डाउट आता है प्लीज़ आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं कोशिश करूँगा आंसर करने की, नहीं तो कोई ना कोई स्टूडेंट आंसर कर देगा। और आप मेरा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम चैनल में पूछ लो, कोई ना कोई आपको बता देगा, ठीक है जी। Okay, thank you so much, bye bye.